नमस्कार दोस्तों आयूर्वेद बाबा चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे टम्बाकू के फायदे पंबाकू का नाम सुनते ही हमारे मन में सबसे पहला ख्याल यही आता है कि तंबाकू सेहत के लिए हानिकारक तत्वों में से एक है ये बात सही भी है और इसी लिए सरकार द्वारा इसके इस्तिमाल पर प्रतिबंद भी लगाया जाता है लेकिन यदि आप हाकिकत की बात करें तो ये थोड़ा चौकाने वाला है क्योंकि यदि आप तंबाकू का सहीमित इस्तिमाल करें तो ये आपके सेहत के लिए लावतायक भी साबित हो सकता है आपको बता दें कि तंबाकू वास्तव में एक तरह से शुप, समूह, जातिय वनस्पती है तंबाकू एक पौधे के रूप में विक्सित होता है जिसकी उचाई अधिकतम 90 सेंटी मीटर तक होती है तंबाकू को कई तरीके से लोग सेवन करते हैं कई लोग इसे चुने के साथ रगड़ करके मुह में रखते हैं तो कई इसे सिगरेट या वीरी के रूप में धूनरपान के लिए इस्तेमाल करते हैं जाहिर है इसके ज़्यादा मात्रा में व्योग से कैंसर की संभावना बलवती होती है इसलिए इसके इस्तेमाल से यसाभव बचना ही अच्छा है तंबाकू खाने के फायदों को इस वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास करें तंबाकू खाने के फायदे नंबर वन अंड़कोश की सूजन तंबाकू के पत्तों पर तिलका पेल लगा कर हलका सा गर्म कर लें इसके बार तंबाकू के गर्म पत्तों को अंड कोशों पर बांधने से सूजन ठीक हो जाती है नमबर दो दांतों का दर्द तंबाकू की पत्तियों को नमर के साथ बारी पीस कर रख लें इस मंजन से प्रतिदिन सुभा शाम मूर धुने से दांतों का दर्द ठीक हो जाता है तथा इससे मसूरों की सूजन भी खत्म होती है। तंबाकू का मंजन बना कर मंजन करने से दंटशूल, दांतों का दर्द, नश्ठ होता है। इस राक की 250 मिलीग्राम की मात्रा को पान के पत्ते में रखकर तति दिन खाने से दमा रोग ठीक हो जाता है। जलाकर राक बना लें और इस राखा को 100 मिलीटर सरसों के तेल में मिलाकर गर्म करें। इसके बाद तेल को ठंडा करके सिर में लगाएं, इससे बाद जढ़ना रुक जाता है। नमबर सिक्स रतौंधी देशी तंबाकू के सूखे पत्तों को पीस कर कपड़े में छान कर सलाई से सुभा और शाम हुमें लगाएं। इस प्रकार से प्रते दिन उप्चार करने से रतौंधी में लाब मिलता है। No.7 कमर दर्द तंबाकू के पत्तों पर हलका सा तेल लगा कर कमर पर बांधने से शीत लहर से उत्पन कमर का दर्द ठीक हो जाता है. No.1 धनुष्टंकार तंबाकू के पत्ते को पानी में वालकर पानी को च्छान कर पिछकरी द्वारा रोगी के मलदवार में हलका पहुचाया जाए तो धनुष्टंकार में लाव मिलता है. No.9 गठिया त्री लीटर पानी में वान किलो तंबाकू भिगो दे. भिगोए हुए पानी में तंबाकू मसल कर च्छान लें फिर इसमें तिल का तेल मिला कर रोजाना सुभा शाम मालिश करने से गठिया का दर्द दूर हो जाता है. No.10 पीलिया तंबाकू का धूम्र पान करने से पांडू रोग में शीगर लाव मिलता है. बच्चों के अंड़कोष की सूजन काली तंबाकू के पत्ते पर एरंडी का तेल लगा कर इसे आग से सिंखे फिर से अंड़कोष पर बांदे. इस प्रकार से उपचार करने पर अं की सूजन दूर हो जाती है.